Example number 32, हमें इंटीग्रेट करना है जीरो टू पाई, लिमिट है हमारे पास एक्स साइन एक्स ओवर में one plus cos square x d x को। ओके, हम यहाँ पे पी थ्री या पी फोर का यूज़ करने वाले हैं। जो पी फोर है वो स्पेशल केस होता है पी थ्री का, जिसमें जो ए की वैल्यू ज़ीरो दे रखी है, बी की वैल्यू ए दे रखी है, पुट करोगे तो सेम टू सेम यही बन जाएगा, पी थ्री का पी फोर बन जाएगा। तो ये स्पेशल केस है। बात करते हैं पी थ्री होती क्या है। देखने में भले ही डरावनी सी लग रही होगी थोड़ी सी आपको, बट ये है बहुत ज़्यादा ईजी। कैसे? ये क्या कहता है कि ए टू बी जब लिमिट हो आपके पास f of x d x equal होगा हमारा a to b f of a plus b minus x. Simple सी बात कह रही है ये पी थ्री कि जहाँ पे एक्स हो वहाँ पे upper limit plus lower limit minus x कर दो, वो इक्वल होगा हमेशा आपके। ठीक है, बात समझ में आती है। जहाँ पे भी एक्स हो वहाँ पे a plus b minus x कर दो, ए और बी हमारा अपर लिमिट लोअर लिमिट है, वो इक्वल होगी हमारी। अब इसको यूज़ करते हैं तो हमारे पास क्या इंटीग्रेट करना है हमें, zero to pi x sine x over में one plus cos square x d x को, इसको हम आई पुट कर देते हैं, I is equal to ये हमारे पास है। ओके, I put कर दिया हमने यहाँ पे, आई थोड़ा दिख नहीं रहा बट यहाँ पे है। इसको मैं लिखने वाला हूँ zero to pi upper limit plus lower limit minus x, मतलब pi plus zero minus x, मतलब पाई माइनस एक्स, तो pi minus x sine x sine, जहाँ पे भी एक्स हो वहाँ पाई माइनस एक्स लिख दो, pi minus x total divide में one plus cos square pi minus x d x. Okay, तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको मैं लिख सकता हूँ zero to pi pi sine sine nine, one eighty minus theta, sine theta ही होता है, तो pi sine x minus x sine x total divide में one plus cos square x d x. अगर आपके दिमाग में ये सवाल आ रहा है कि यहाँ पे cos square pi minus x ए पे मैंने कॉस स्क्वायर एक्स क्यों लिख दिया, तो इसको मैं क्लियर कर दूँ। देखो आप, मैंने cos square pi minus x को लिखा पहले कॉस पाई माइनस एक्स का होल स्क्वायर, एक ही बात है, कॉस पाई माइनस एक्स का whole square, cos one eighty minus theta क्या होता है हमारे पास, माइनस कॉस थीटा होता है, मतलब माइनस कॉस एक्स का होल स्क्वायर, जो कि इक्वल होगा हमारे पास कॉस स्क्वायर एक्स के। ओके, ऐसे सॉल्व करने के बाद आपको कॉस स्क्वायर एक्स ही मिलेगा। तो यहाँ से मैंने कॉस स्क्वायर एक्स लिख दिया डायरेक्ट। अब देखो आप, अगर मैं ये हमारे पास क्या है, हमारे पास आई ही है, क्योंकि इक्वल होता है ये, तो आई ही है। अगर इनको मैं ऐड करता हूँ तो क्या आएगा मेरे पास, ये भी आई ये भी आई, मतलब two i, i plus i, two i is equal to zero to pi, ठीक, एक्स साइन एक्स डिवाइड में one plus cos square x d x plus, इसको अलग कर लूँ मैं, यहाँ से यहाँ तक माइनस यहाँ से यहाँ तक, तो zero to pi pi sine x over में one plus cos square x minus x sine x over में one plus cos square x d x, यहाँ पे भी डी एक्स है, इंटीग्रेशन देखो सेम टू सेम बन रहा है, यहाँ पे माइनस में है ये प्लस में है, तो ये हो जाएगा कैंसिल, तो टू आई इक्वल टू मेरे पास क्या बचा, इसके इक्वल बच गया। ओके, तो इसको भी पुट करते हैं वैल्यूज़, तो टू आई इक्वल टू ये, तो two i is equal to zero to pi pi sine x over में one plus cos square x d x. अब अगर मैं यहाँ पे कॉस एक्स की जगह पे टी पुट करता हूँ तो साइन कैंसिल हो जाएगा, जी हो जाएगी वैल्यू कैंसिल, तो कर दो पुट, यहाँ करते हैं हम cos x is equal to t, तो मुझे क्या मिलेगी, माइनस का sine x d x is equal to d t, तो यहाँ से मुझे वैल्यू मिल रही है d x is equal to d t over में माइनस का साइन एक्स। और जब भी हम लिमिट क्या बोलते हैं वैल्यूज़ पुट करते हैं टी के इक्वल किसी चीज़ को हम फंक्शन को, तब हमें लिमिट चेंज करनी पड़ती है। ओके, तो हमें लिमिट चेंज करनी पड़ेगी। अब आपके दिमाग में चीज़ आ रही होगी सर हमने पहले कभी लिमिट चेंज क्यों नहीं करी, फिर हमने पहले भी तो टी पुट किया था, आज ही क्यों कर रहे हैं? आज हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हम हमारे पास लिमिट गिवन थी ज़ीरो टू पाई, उसमें गिवन नहीं होगी तभी हमने पुट नहीं की होगी, चेंज नहीं करी होगी लिमिट हमने, बट हमें गिवन है इसलिए हमें चेंज करना पड़ेगा। तो चेंज करना आसान काम होता है काफ़ी। कैसे, देखो आप, हमने पुट क्या किया कि cos x equal to two t put किया है, तो यहाँ पे एक्स की वैल्यू ज़ीरो टू पाई है, तो पहले एक बार ज़ीरो पुट कर लो, तो cos zero is equal to t, तो टी की वैल्यू क्या मिलेगी मुझे, कॉस ज़ीरो क्या होता है, वन होता है, टी इज इक्वल टू वन मिल गया, तो लोअर लिमिट मुझे मिल गई वन, अपर लिमिट क्या मिलेगी मुझे, cos pi is equal to t, upper limit pi है तो cos pi is equal to t, तो मुझे टी की वैल्यू यहाँ से मिलेगी मुझे, कॉस पाई क्या होता है, माइनस वन होता है, तो वन से माइनस वन हो रही है, ठीक है। लोअर लिमिट हमारे पास क्या है वन, अपर लिमिट हमारे पास माइनस वन, तो one to minus one limit हमने पुट कर दी, pi sine x, cos x को हमने टी लेट किया है तो one plus t square, d x की वैल्यू निकाल ली हमने जो कि डी टी ओवर में माइनस साइन एक्स है, तो डी टी ओवर में माइनस का sine x, sine sine cancel हो गया, हमें वैल्यूज़ मिल गई इसकी। ये किसके इक्वल होगा हमारा वन टू माइनस वन।
पाई ओवर में वन प्लस टी स्क्वायर है, पहले मैं लिख देता हूँ one plus t square d t, ताकि आप कंफ्यूज ना हो। देखो आप pi over one plus t square, कुछ छूट तो नहीं रहा, माइनस साइन छूट रहा है, माइनस साइन भी यहाँ पे। ये किसका फॉर्मूला होता है, integration of one plus t square, tan inverse x का फॉर्मूला होता है, मतलब टेन इनवर्स टी का फॉर्मूला हो गया यहाँ पे, ठीक। तो इसको मैं लिखने वाला हूँ two I is equal to minus का टेन इनवर्स टी, लिमिट क्या है हमारे पास वन टू माइनस वन, और पाई भी था मल्टीप्लाई में, तो माइनस का पाई आएगा यहाँ पे। ओके, अब बस लिमिट पुट करो, आपका आंसर आ जाएगा। तो ये किसके इक्वल होगा हमारे पास, इक्वल टू माइनस का पाई, पुट करो यहाँ पे tan inverse minus one minus tan inverse one. Okay, तो ये किसके इक्वल होगा, tan inverse minus one equal होता है हमारा माइनस टेन इनवर्स वन के। मैं लिख देता हूँ यहाँ पे tan inverse minus theta equal होता है हमारा माइनस टेन इनवर्स थीटा के। हमने सेकंड चैप्टर में पढ़ रखा है ये फॉर्मूला। तो यहाँ से मुझे वैल्यू मिलेगी minus pi minus two tan inverse one. Okay, तो माइनस से माइनस पॉजिटिव हो जाएगा, तो pi two pi tan inverse one. Okay, one किसके इक्वल होता है, पाई बाय फोर के। इसको लिख सकता हूँ two pi tan inverse tan pi over में फोर, एक ही बात है। अब मैं कैंसिल कर सकता हूँ, इसकी वैल्यू क्या मिली मुझे, ये मिली मुझे टू पाई स्क्वायर ओवर में फोर, ये मिलने वाली है। किसके इक्वल है ये, two I is equal to two pi square by four आया है यहाँ पे। तो यहाँ ले देता हूँ मैं two I equal to two pi square over में फोर, टू से टू कैंसिल हो गया, तो आई की वैल्यू क्या मिली मुझे, pi square by four. I क्या था हमारा, आई तो फाइंड करना था हमें, तो ये हमारा आंसर हो गया। आई क्या था हमारा, आई हमारा था x sine x over one plus cos square x, zero to pi limit थी, तो हमारा आंसर आ गया I equal to pi square by four. Okay.